DMAT account versus trading account इन दोनों की बीच में क्या होता है difference? DMAT account एक digital account होता है जिसमें आप अपनी financial securities जैसे की bonds हो गए, shares हो गए या ETFs हो गए उनको एक digital way में store कर सकते हैं जब भी आप किसी broker के जरिये या खुद से stock market में shares को खरीते हैं तो सबसे पहले आपको एक DMAT account खोलना होता है जिसका आपको account number भी मिलता है अब अगर हम बात करें trading account की तो DMAT account में आप shares को store करते हैं वहीं trading account एक ऐसा account है जिसके जरिये आप इन shares को खरीते या बेचते हैं तो इसके लिए आपको अपने bank account से अपने trading account में funds को transfer करना होता है जिसके बाद आप आसानी से buy order या sell order को place कर सकते हैं